Hello friends, this is Samina Faisal और आप देख रहे हैं foodi moodi with samina और मैं लेकर आती हूँ आपके लिए cooking plus vlogging. So please subscribe. और आज है shawarma की recipe, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। और shawarma की recipe के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है हाफ़ के जी मैंने चिकन का ब्रेस्ट पीस लिया था और इसको इस तरह से स्ट्रिप्स में काट लिया है। जब ये फ्रीज़ था ना तब मैंने इसको इजीली काट लिया था। अगर ये फ्रीज़ से डिफ्रॉस्ट हो जाता है ना तो फिर काटने में प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने मसाले लिए हैं। मसालों में मैंने शामिल किया है ज़ीरा एक टेबल स्पून और लाल मिर्च पाउडर एक टेबल स्पून, एक टेबल स्पून ही मैंने टिक्का मसाला लिया है, एक टीस्पून मैंने गरम मसाला शामिल किया है पिसा हुआ, हस्ब ज़ायका नमक शामिल किया है, एक टीस्पून मैंने इसमें चिकन पाउडर शामिल किया है, टू टेबल स्पून मैंने इसमें शामिल कर दी है फ्रेश क्रीम, एक टेबल स्पून मैंने इसमें शामिल किया है चिल्ली सॉस, एक ही टेबल स्पून मैंने इसमें शामिल किया है सोया सॉस। तो यहाँ पर मेरी जो मैरिनेशन है बिल्कुल रेडी है। मैं इसको मैरिनेट कर दूँगी। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप घर से जो दूध में से मलाई निकलती है वो शामिल कर सकते हैं। एक चुटकी जर्दे का रंग शामिल कर दिया है और तकरीबन हाफ़ टी स्पून के बराबर मैंने इसमें सिरका शामिल किया है। सिरका जो है मेरा नेचुरल है, डाइल्यूटेड नहीं है तो मैंने कम शामिल किया है। अगर आपका डाइल्यूटेड है तो आप थोड़ा सा बक क्वांटिटी को बढ़ा लीजिएगा। और सब्जियों में मैंने यहाँ पर जो है गोभी, बंद गोभी जो होती है वो मैंने यहाँ पर रेशे में काट ली, मतलब जो लच्छेदार गोभी होती है ना वो काट ली है। और इस तरह से स्ट्रिप्स में मैंने गाजर का सॉरी कुकुम्बर काट लिया है। कुकुम्बर में मैंने शामिल किया है हस्ब ज़ायका नमक और शामिल कर दिया है टू टेबल स्पून के बराबर सिरका। और इसमें मैंने डाल दिया है तकरीबन हाफ़ ग्लास के बराबर पानी। ये मेरा जो है सिरका वाला पिकल रेडी हो गया है कुकुम्बर का। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक प्याली में रखा हुआ है peri peri sauce. Peri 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 sauce के अंदर मैं शामिल कर दूँगी हरी चटनी जो मैंने रमज़ानों में बनाई थी, आपको पता होगा मैंने बनाई थी और फ्रीज़ करके रखी थी, उसके दो क्यूब्स मैंने यहाँ पे शामिल कर दिए हैं। अगर आपके पास वो नहीं है तो आप इसमें हरी चटनी जो सिंपल बनती है ज़ीरा डालकर, नमक डालकर, धनिया पुदीना की, वो बनाकर इसमें शामिल कर सकते हैं। ये मैंने शामिल कर दी है और इसमें थोड़ा सा पानी शामिल किया है, उसको थोड़ा सा अच्छा सा पेस्ट जैसा बना लिया है। और मैंने ले लिया था यहाँ पे तकरीबन हाफ़ कप के बराबर मेयोनीज़। मेयोनीज़ में मैंने डाला है two tablespoon chilli garlic sauce, एक टेबल स्पून मैंने इसमें चिली सॉस डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से मैं पेस्ट बना लूँगी। अच्छा सा सॉस बन जाएगा। थोड़ा सा पानी शामिल किया है ताकि ये अच्छा सा रनी सा हो जाए और बहुत मज़ेदार सा सॉस रेडी है।
दो सॉस मेरे रेडी हो चुके हैं। कुकुम्बर का पिकल रेडी है, मेरी जो गोभी मैंने काट के रखी है वो भी रेडी है। अब कर लेते हैं यहाँ पर जो ग्रिलिंग वाला जो काम होता है, आपने देखा होगा कि जो हम shawarma बाहर से लेकर आते हैं वो ग्रिलिंग वाला होता है। तो हम सोचते हैं कि हमारे पास तो ग्रिल वगैरह है ही नहीं, तो हम इसको कैसे बनाएं। तो मैं आज आपको ये बताती हूँ कि हम shawarma घर में कैसे बना सकते हैं और आप यकीन करें ये बाज़ार से बहुत ज़्यादा अच्छा बना था और बच्चों को भी पसंद आया और मेरी सास को भी बहुत पसंद आया था, मेरे शौहर को भी बहुत पसंद आया, यार ओवरऑल फैमिली को बहुत पसंद आया था, ख़ास तौर से मुझे, क्योंकि मैं हूँ shawarma लवर। कुछ करना नहीं पड़ता, कुछ डुबाना नहीं पड़ता किसी चीज़ में और बस अपने जस्ट खा लिया तो टाइम भी बच जाता है और मज़े का मज़ा। यहाँ पर जो है सारे मैंने जो मेरे स्ट्रिप्स थे मैं इसमें पिरो दूँगी। अच्छा, आप मैं ये ओवन में बना रही हूँ। आप सोचेंगे अब किसी के पास ओवन होता है, किसी के पास नहीं होता, तो आप टेंशन ना लें, मैं आपको चूल्हे पर भी बना कर दिखाती हूँ। यानी इसी वीडियो में मैं आपको दोनों तरीके बता दूंगी कि आप चूल्हे पर किस तरह से बना सकते हैं और ओवन में किस तरह से बना सकते हैं। अब जो थोड़ा सा मसाला जो नीचे रखा हुआ था ना, बच गया था, जो एक्सेस मसाला था वो मैंने इसके ऊपर पेस्ट कर दिया है। अब इसको डाल देंगे हम ओवन पर। ऊपर देखें, ऊपर ग्रिल चल रही है, ग्रिल पर ही इसको सेंकना है। आपने देखा होगा shawarma जो बाहर मिलता है बाज़ार में वो ग्रिल ही हुआ हुआ होता है, जो उसका चिकन होता है वो ग्रिल्ड होता है। तो मैंने यहाँ पर ऊपर वाला ग्रिल खोल दिया है और इसको मैं ग्रिल कर दूँगी। और अब आ जाते हैं स्टोव पर। स्टोव पर जाने से पहले पहले मैं इसको प्रो लेती हूँ अच्छी तरह से। जो हमारी बारबेक्यू स्टिक्स होती हैं ना, उसके अंदर मैंने इसको प्रो लिया है। चूल्हा खोलेंगे और फिर आपको दिखाएंगे एक चीज़ जादू। अच्छा, आप सोच रहे होंगे मैंने इसमें क्रीम शामिल किया है, मैं दही भी शामिल कर सकती थी, लेकिन मैंने दही एक वजह से शामिल नहीं किया है। वो वजह ये है कि दही जो है अगर गाढ़ा होता है तो तो स्टिक कर जाता है, लेकिन अगर थोड़ा सा रनी होता है ना तो स्टिक नहीं करता है, मसाला सारा उतर जाता है। तो आप क्रीम शामिल करके देखिएगा। और ये मसाला देखें, आप देख सकते होंगे, आपको नज़र आ रहा होगा, ये मसाला बिल्कुल भी बोटियों के ऊपर से उतरा नहीं है। सारा मसाला अभी तक जैसा लगा हुआ था वैसा ही है, कहीं से भी मसाला उतरा नहीं है और मुझे मसाले को उतरने नहीं देना था, इसलिए मैंने क्रीम शामिल की है। और ये किसी की भी recipe नहीं है, मैंने अपने माइंड से ये recipe तैयार की है आप लोगों के लिए। आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, लाइक करें, शेयर करें मेरे चैनल के कोई भी वीडियो जो आपको पसंद आती है, जो भी वीडियो आपको पसंद आती है उसको शेयर करें। और एक सब्सक्राइब तो बनता है अगर आप नए हैं तो। ये देखिए ओवन वाला भी जो ग्रिल है वो ग्रिल ग्रिल होकर निकल चुकी हैं चिकन बहुत अच्छा सा गल गया था। बस ये मैंने छुरी मारी है और ये बिल्कुल जो है, ये देखें, आप देख रहे होंगे अपनी आंखों से, मुझे इसको डिटेल में आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं है, बिल्कुल भी आपको आंखों से नज़र आ रहा होगा। ये सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर अंदर मेरा चिकन जो है बिल्कुल रेडी है।
और कोई मुझे इंतज़ार नहीं करना पड़ा है बहुत ज़्यादा। अच्छा, शवरमे की जो मैंने पीटा ब्रेड बनाई है वो भी मैंने ख़ुद ही बना ली है। मुझे बाज़ार मेरे घर से बहुत दूर पड़ता है तो मैंने ख़ुद ही बना ली है। अगर आप बाज़ार से ख़रीदना चाहते हैं तो वेल एंड गुड, आप ख़रीद सकते हैं, वरना आप मेरी तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पर पिज़्ज़ा की डो मैंने रेडी करके रखी है। जो हम पिज़्ज़ा की डो बनाते हैं उसकी मैंने आपको दो से तीन बार recipe दे दी है, तो चाहें तो मैं एंड स्क्रीन पर डाल दूँगी, वो देख लीजिएगा। और ये देखें, पिज़्ज़ा की डो जो मैंने बनाई थी ना, उससे मैंने यहाँ पर एक रोटी के बराबर के पेड़े बनाए हैं। तकरीबन मेरे पेड़े बन गए थे दस या बारह। तो ये पेड़े जब बन जाएंगे तो फिर ये देखें, इसी साइज़ के होने चाहिए, इससे ज़्यादा छोटा साइज़ नहीं होना चाहिए, लेकिन रोटी का साइज़ आप छोटा रखेंगे आम रूटीन वाली रोटी से, तो ही फूलेगी, वरना वो बिल्कुल फ्लैट हो जाएगी और कड़क हो जाएगी। और अगर आप पीटा ब्रेड बाहर से लेना चाहते हैं तो आप बाहर से भी ख़रीद कर इस्तेमाल कर सकते हैं और मेरी recipe को फॉलो कर सकते हैं। जो मैंने मसाले वगैरह, सॉसेस वगैरह बनाए हैं, जो मैंने मसाला अंदर का तैयार किया है वो उसको आप फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो आप पीटा ब्रेड की भी recipe फ़ॉलो कर सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त बने थे। और यहाँ पर देखें, यहाँ पर मैंने ऑयलिंग की है अपने ट्रे पर। ट्रे पर आपको सर्कल्स बने हुए नज़र आ रहे होंगे, इसका मतलब ये है कि मैंने पहले पीटा ब्रेड्स उतारे हुए हैं इसके ऊपर से और आपको मैं बाद में दिखा रही हूँ। पहले मैंने सोचा कि मैं पहले अपना खुद ट्राई करके देखती हूँ, अच्छे बनते हैं तो मैं आपके साथ शेयर करूँ, वरना मैं शेयर ना करूँ। तो मैंने बहुत ज़बरदस्त बने थे और अभी मैं आपको दिखा भी दूँगी कितने नरम बने हैं। जब रोल करूँगी ना तब आप देखिएगा। अब इनको बेक करेंगे तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए, ज़्यादा बेक नहीं करना है। मैंने इनको ग्रिल पर सेका नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल परफेक्ट कुक हो चुके थे। तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ अपनी जो रेड और ग्रीन वाली मैंने चटनी का, मैंने उनके लिए ये बिल्कुल कम मसाले वाला shawarma बना रही हूँ। आगे मैं आपको स्पाइसी वाला भी बना के दिखा दूँगी, तो उसमें मैं भर भर के स्पाइसेस डालने वाली हूँ। आप देखिएगा, यहाँ पर वेजीज़ डाल रही हूँ। वेजीज़ में पहले मैंने बिछा दिया है आ, मेरा कैबेज, और कैबेज के बाद कुकुम्बर वाला पिकल। ये बहुत मज़े का लग रहा था, ऐसे ही खाने में भी बहुत अच्छा लग रहा था। ये जो पिकल मैंने रेडी किया है अभी, और इसके ऊपर हम रख देंगे चिकन। चिकन आप अपनी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा क्वांटिटी ये आपकी चॉइस है। और इसके ऊपर डाल दूँगी मैं थोड़ा सा केचप। केचप भी बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी, थोड़ा सा ही डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालूँगी। सिर्फ फ्लेवर डेवलप करने के लिए मैंने यहाँ पर केचप यूज़ किया है। और अब इसको कर देंगे हम रोल। तो रोल करने के लिए मैंने यहाँ पर नीचे जो है अपनी शीट बिछाई है। मेरे पास जो है बेकिंग पाउडर, बेकिंग पेपर जो है वो ख़त्म हो चुका था। अब मेरे पास ये वाली शीट्स थी, क्लिंग फिल्म जो होती है ना, क्लिंग फिल्म, उसमें से मैंने ये शीट काट ली है। अगर आपके पास बेकिंग पेपर है तो आप उसके ज़रिए से इसको रोल कर सकते हैं। ये देखें, इसको इस तरह से मैंने रोल किया है। अगर ये ज़रा सा भी कड़क होता ना तो बिल्कुल भी रोल नहीं होता और या तो टूट जाता है या तो आपको नज़र आ जाता। ये देखें, यहाँ पर बहुत मसालेदार बनने वाला है। ये बन रहा है हारिस का shawarma और इसमें बहुत सारा सा मैंने सॉस डाला है रेड और ग्रीन वाला, और बहुत सारा सा मायोनीज़ भी डाल देंगे। आ, क्योंकि बाहर का जो हम खाते हैं ना उसमें से मायोनीज़ टपक रहा होता है, बहुत सारा डला हुआ होता है, मसाला निकल रहा होता है, बहुत मज़े का यम्मी लगता है। और अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो मेरे मुंह में पानी आ गया क्योंकि मैंने कल बनाए थे। और हाँ, आपको एक और बात बताऊँ कि अभी जो है मेरे स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स स्टार्ट होने वाले हैं, तो हो सकता है मैं आपको वीडियो रोज़ ना दे सकूँ, रोज़ अपलोडिंग ना कर सकूँ, तो इस बात के लिए माज़रत। और जो मेरे मुझे पसंद करने वाले हैं ना उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरी पुरानी वीडियोस को देखकर एंजॉय कीजिएगा। अगर मैं अपलोडिंग ना कर सकूँ, वैसे कोशिश करूँगी कि मैं एक दिन छोड़ के एक दो एक दिन अपलोडिंग कर दूँ, लेकिन अगर ना कर सकी तो पुरानी वीडियोस को एंजॉय कीजिएगा। और यहाँ पर देखें shawarma बिल्कुल रेडी है और बहुत मज़े का बना था, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। recipe पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। जो जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो मुझे रोज़ाना देखते हैं, जो मुझे बहुत पसंद करते हैं और मुझे रोज़ाना कमेंट भी करके बताते हैं, तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरी वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाएं। तो आज की मेरी वीडियो यहीं तक थी, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।